दोस्तों स्वागत है आप सबका फिर से एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग Elasticity of Demand में Income Elasticity of Demand को पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग उसके मेथड्स और Degrees की बात करेंगे। लास्ट वाली वीडियो में हम लोगों ने प्राइस इलास्टिसिटी किया था। अगर आपने वाला वीडियो नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर जा करके प्राइस इलास्टिसिटी वाली वीडियो को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना इनकम इलास्टिसिटी। अब देखिए लास्ट वाली वीडियो में जब हम लोगों ने प्राइस इलास्टिसिटी पढ़ा था तो वहाँ पर मैंने आपको ये बताया था जो प्राइस इलास्टिसिटी होता है, बेसिकली जो इलास्टिसिटी की मीनिंग होती है, जो इलास्टिसिटी का मतलब होता है ये हमको बताता है रिस्पॉन्सिवनेस। रिस्पॉन्सिवनेस किसकी? डिमांड की। ठीक है, जो इलास्टिसिटी होता है उसका मतलब होता है रिस्पॉन्सिवनेस, और रिस्पॉन्सिवनेस किसकी? क्वांटिटी डिमांडेड की। अब जो क्वांटिटी हम डिमांड कर रहे हैं वो किस तरीके से रिस्पॉन्ड करेगी, अगर किसी फैक्टर, जो फैक्टर्स डिमांड को अफेक्ट करते हैं उन फैक्टर्स में अगर थोड़ा बहुत चेंज आता है तो उसके हिसाब से जो हमारी क्वांटिटी डिमांड हम कर रहे थे वो किस तरीके से रिस्पॉन्स करेगी, तो इस रिस्पॉन्सिवनेस को जब हम मेजर करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं इलास्टिसिटी। अब इलास्टिसिटी में तीन फैक्टर्स को हम लोग लेते हैं। एक मैंने आपको बताया था प्राइस, जो कि हम लोगों ने लास्ट वाली वीडियो में कवर किया था। एक होता है इनकम और एक होता है Cross Elasticity of Demand, जहां पर हम लोग रिलेटेड गुड्स की प्राइस को कंपेयर करते हैं। अब देखिए प्राइस वाला ऑलरेडी कवर कर ले, यहाँ पर हम लोग क्या चेक करेंगे, यहाँ पर हम देखेंगे इनकम इलास्टिसिटी के बारे में। अब इनकम जैसे प्राइस उसके रिलेशन में बताती है, मतलब क्वांटिटी डिमांडेड को प्राइस के रिलेशन में बताती थी, तो उसी तरीके से जो इनकम इलास्टिसिटी होती है ये हमको बताती है क्वांटिटी डिमांडेड की responsiveness in relation to income of the consumer. जो कंज्यूमर की इनकम है वो अगर चेंज होगी, ठीक है, इनकम को हम लोग डिनोट करते हैं वाई से, तो जो कंज्यूमर की इनकम है जब उसमें चेंज होगा, मतलब कि अगर उसकी इनकम बढ़ती है या फिर उसकी इनकम कम होती है, तो उसके रिलेशन में उसकी जो क्वांटिटी डिमांड कर रहा था वो किस तरीके से चेंज करेगी, तो इसको हम लोग मेजर करते हैं Income Elasticity of Demand में। देखिए यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है, income elasticity of demand refers to the sensitiveness या फिर रिस्पॉन्सिवनेस आप बोल सकते हैं of the quantity demanded for a certain good to a change in the real income. अब रियल इनकम क्या होती है, अभी आगे फॉर्मूला लिखा हुआ है, अभी बताता हूँ क्या होता है। To the change in the real income of the consumer who buy this good keeping all other factors constant. अब एक चीज़ का ध्यान हमेशा रखिएगा, हम लोग जब किसी एक फैक्टर को पढ़ते हैं इकोनॉमिक्स में तो जो बाकी के फैक्टर्स होते हैं जो उसको अफेक्ट करें उस पर्टिकुलर इवेंट को, उनको हम लोग कांस्टेंट कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। नेक्स्ट इसमें बोला है businesses typically evaluates income elasticity of demand for their product to help predict the impact of business cycle on product sales. अब यहाँ पर आपको रियल इनकम का फॉर्मूला दिया हुआ है। रियल इनकम का मतलब है कि जब हम जो इनकम अर्न कर रहा है कंज्यूमर उसमें से इन्फ्लेशन रेट को हटा देते हैं। तो जैसे अगर किसी ने मान लीजिए जिसी किसी कोई एक इंसान था उसकी सौ रुपये की इनकम थी, ये इनकम बढ़ करके उसकी हो गई वन फिफ्टी।
अब इन्फ्लेशन भी तो बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन हर साल बढ़ता है, तो इन्फ्लेशन का रेट मान लेते हैं कि अगर 10% था तो यहाँ पर वेजेस में क्या हो जाएगा, ये वेजेस उसकी 150 बढ़ी माइनस वेजेस उसकी थी 150 मल्टीप्लाइड बाई 10, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई 10%, तो 150 का 10% हो जाएगा 15, तो 150 में से आप माइनस कर देंगे 15, तो यानी कि उसकी जो रियल इनकम बढ़ी है, मतलब एक्चुअल में आपको दिख रहा है कि 150 बढ़ी है, लेकिन एक्चुअल में उसकी कितनी बढ़ी है, 150 माइनस 15 यानी कि 135। तो ये होती है रियल इनकम। तो जब रियल इनकम में चेंज आता है तो उस रियल इनकम में चेंज आने की वजह से किस तरीके से जो कंज्यूमर उसकी क्वांटिटी डिमांडेड चेंज हो जाती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं Income Elasticity of Demand. और हमेशा ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, जैसे प्राइस इलास्टिसिटी जो होती है वो हमेशा क्या होती है, नेगेटिव होती है, क्योंकि प्राइस और डिमांड के बीच में हमेशा नेगेटिव रिलेशन होता है। यहीं पर जब हम इनकम इलास्टिसिटी की बात करते हैं तो ये हमेशा पॉजिटिव होती है नॉर्मली, मतलब इंफीरियर गुड्स को अगर आप हटा दें तो नॉर्मली क्या होती है, ये पॉजिटिव होती है, क्योंकि इनकम और डिमांड का पॉजिटिव रिलेशन होता है और डिमांड यहाँ पर इंफीरियर गुड्स को छोड़ करके हो रही है। अभी आगे हम लोग कैटेगरी जब पढ़ेंगे टाइप्स में तो वहाँ पर आपको समझ में आएगा कि इंफीरियर गुड्स की जो इलास्टिसिटी होती है वो क्या होती है। अब यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कुछ टाइप्स या फिर degrees of income elasticity of demand. जैसे प्राइस में पढ़ा था वैसे यहाँ पर इनकम इलास्टिसिटी की भी कुछ Degrees हैं, कुछ टाइप्स हैं। सबसे पहली अगर आप डिग्री देखेंगे तो वो है high elastic. High elastic, high elastic एक ही चीज़ है। तो हाई इलास्टिक में क्या होगा, E Y is greater than 1। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये इसको हम लोग बोलते हैं प्रोपोर्शनेट चेंज। जो ये लिखा हुआ है वाई डिवाइडेड बाई वाई, ये होता है परसेंटेज या फिर प्रोपोर्शनेट चेंज। अब प्रपोर्शन, अगर इनकम ये वाई लिखा हुआ है तो यानी कि प्रोपोर्शनेट चेंज इनकम का है, और अगर ये इस तरीके से लिखा हुआ है, क्यू में लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये किसको दिखा रहा है, प्रोपोर्शनेट या फिर percentage change in quantity demanded. तो जब भी परसेंटेज या प्रोपोर्शनेट चेंज इनकम का लेस देन होगा क्वांटिटी डिमांडेड से, तो वहां पर क्या होगा, इलास्टिसिटी जो होगी वो इनकम की वो ग्रेटर देन 1 होगी। जैसे यहाँ पर मान लीजिए इनकम में 10% का चेंज आता है, अगर इनकम में 10% का चेंज आता है तो उसी के कंपैरिजन में जो क्वांटिटी डिमांडेड है वो क्या हो जाती है, 20% बढ़ जाती है। मतलब हल्का सा 10% का इंक्रीज हुआ इनकम में, तो जो क्वांटिटी आप डिमांड कर रहे थे उसमें 20% का चेंज आ गया। ठीक, तो इस तरीके की इलास्टिसिटी को, इस तरीके के चेंज को हम लोग बोलते हैं हाई इलास्टिक, और इसमें ई जो होता है वो ग्रेटर देन 1 होता है। नेक्स्ट होता है लो इलास्टिक। तो जैसे हाई में ग्रेटर देन 1 था, वैसे ही ई में यहाँ पर लो इलास्टिक में E is less than 1 होगा। तो यहाँ पर मान लीजिए कि इनकम में अगर 20% का चेंज हो रहा है तो यहाँ पर क्वांटिटी में सिर्फ 10 ही परसेंट का चेंज आया। मतलब इनकम बहुत ज़्यादा चेंज करी, लेकिन उसी के प्रपोर्शन में हमारी जो क्वांटिटी हम डिमांड कर रहे थे वो उतनी चेंज नहीं हुई, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, E is less than 1 हो जाएगा। नेक्स्ट आता है यूनिटरी इलास्टिक। यूनिटरी में सीधे आपको पता है कि E is equals to 1 हो जाता है, जहां पर प्रोपोर्शनेट चेंज इनकम का इक्वल हो जाता है प्रोपोर्शनेट चेंज क्वांटिटी डिमांडेड के।
उसके बाद नेक्स्ट होता है जीरो इलास्टिक। जीरो इलास्टिक में क्या होगा, यहाँ पर E is equals to zero होगा, ठीक है, E is equals to zero. तो यहाँ पर क्या होगा, E is equals to zero, यहाँ पे क्या हो रहा है कि इनकम में चेंज हो रहा है, मतलब इनकम आपकी बढ़ रही है या इनकम आपकी कम हो रही है, इनकम में कोई भी चेंज हो रहा है लेकिन उसका क्वांटिटी पे कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है। तो जब भी इस तरीके के केस आपको मिलता है जहाँ पर इनकम तो चेंज हो रही है लेकिन क्वांटिटी में कोई भी चेंज उसका नहीं आ रहा है, तो उसको हम लोग बोलते हैं जीरो इलास्टिक, और यहाँ पर E is equals to zero हो जाता है। और लास्ट होता है नेगेटिव इलास्टिक। नेगेटिव में क्या होता है, ई जो होता है वो लेस देन जीरो हो जाता है, मतलब ई जो होगा आपका वो माइनस में आएगा। तो ये तब भी होता है जब जो इनकम है और जो क्वांटिटी है इनके बीच में इन्वर्स रिलेशन होता है, ठीक है। जब भी इनकम या क्वांटिटी के बीच में इन्वर्स रिलेशन होगा, यानी कि नेगेटिव रिलेशन होगा, जहां पर इनकम अगर बढ़ेगी तो क्वांटिटी जो आप डिमांड कर रहे हो वो गिर जाएगी, तो उसको हम लोग बोलते हैं नेगेटिव इलास्टिक, यानी कि वहां पर ई जो होगा वो नेगेटिव में आएगा। अब ये किस केस में होता है, ये आपका इंफीरियर गुड्स के केस में होता है, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है जब हमारी इनकम बढ़ती है तो हम लोग क्या करते हैं, क्वांटिटी को ज़्यादा डिमांड करते हैं। लेकिन इंफीरियर गुड्स के केस में क्या होता है कि जब हमारी इनकम बढ़ती है तो हम लोग इंफीरियर गुड्स जो हम लोग कंज्यूम करते हैं हम उनको अपने कंजम्पशन से हटा देते हैं, मतलब हम उनकी डिमांड को कम कर देते हैं। तो जब भी इंफीरियर गुड्स होते हैं तो हम अपनी इनकम जैसी बढ़ती है तो हम अच्छे गुड्स की तरफ स्विच कर जाते हैं और इन इंफीरियर जो गुड्स हैं उनको हम लोग स्विच ओवर कर देते हैं, मतलब हटा देते हैं अपने कंजम्पशन से, तो उनकी जो क्वांटिटी डिमांड हो रही है वो गिर जाती है, तो उनके केस में इन्वर्स रिलेशन हो जाता है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देख लिया कि टाइप्स और degrees कितने तरीके की होती हैं Income Elasticity of Demand में। अब अगर आप कर्व के फॉर्म में देखेंगे तो यहाँ पर आपको कर्व के फॉर्म में भी दिखाया हुआ है, ग्राफ के फॉर्म में। ये देखिए जो हाई इलास्टिक है, हाई इलास्टिक में अब सी देखिए जो कर्व होता है इसका इनकम इलास्टिसिटी का, तो हमेशा इनकम या डिमांड का जब आप कर्व देखेंगे तो वो पॉजिटिव स्लोप होता है, क्योंकि मैंने आपसे स्टार्टिंग में ही बोला कि जो इनकम और डिमांड होती है उनके बीच में पॉजिटिव रिलेशन होता है, तो वहाँ पर कर्व भी जो होगा वो आपको पॉजिटिव स्लोप के साथ में मिलेगा। यहाँ पर आपकी इनकम हो जाती है, यहाँ पर आपकी क्वांटिटी डिमांड हो जाती है, तो ये इस तरीके का होता है। यही अगर प्राइस के साथ में आप देखेंगे डिमांड का कंपैरिजन तो वो नेगेटिव स्लोप होता है, क्योंकि प्राइस और डिमांड के बीच में नेगेटिव रिलेशन होता है, ठीक है। यहाँ पर ही हम लोगों ने देख लिया। अब हाई इलास्टिक अगर आप देखेंगे तो उसका कर्व देखिए थोड़ा सा फ्लैट गया हुआ है। हाई इलास्टिक में मैंने आपको क्या बताया था कि इनकम में अगर इनकम में आपके 10% का चेंज आ रहा है तो वहीं क्वांटिटी डिमांड में आपके 20% का चेंज होगा, ठीक है। थोड़ा सा इनकम में चेंज हुआ, उसका इम्पैक्ट जो था वो क्वांटिटी डिमांडेड पे ज़्यादा पड़ा, तो इसीलिए यहाँ पर देखिए इतना चेंज अगर इनकम में हो रहा है तो क्वांटिटी डिमांडेड में इतना चेंज हो रहा है, E is greater than 1 हो गया, और फ्लैट कर्व आपको मिलेगा यहाँ पर थोड़ा सा, मतलब फ्लैट क्या थोड़ा सोया हुआ कर्व आपको यहाँ पर दिखेगा।
यहीं पर अगर आप यूनिटरी का देखेंगे तो यूनिटरी में ये वाला जो पोर्शन है और ये वाला जो पोर्शन है ये दोनों इक्वल हैं, क्योंकि जितना चेंज इनकम में हो रहा है उतना ही चेंज क्वांटिटी डिमांडेड में भी हो रहा है, इसीलिए यहाँ पर हमारा जो कर्व है वो 45 डिग्री के पास में निकलता है काट करके, ठीक। तो ये होता है हमारा यूनिटरी इलास्टिक। उसके बाद लो इलास्टिक में आपको थोड़ा सा स्टीपर कर्व मिलेगा जहाँ पर E is less than one होगा, और ये देखिए इनकम में इतना ज़्यादा चेंज हुआ लेकिन उसका इम्पैक्ट जो था वो इतना ज़्यादा क्वांटिटी डिमांडेड पे नहीं पड़ा, तो इसलिए हमारा कर्व जो है वो थोड़ा सा स्टीपर हो गया। जीरो इलास्टिक में, जीरो इलास्टिक का मतलब क्या होता है, जहाँ पर इनकम में कोई भी चेंज हो रहा है लेकिन क्वांटिटी डिमांडेड में कोई भी चेंज नहीं आ रही है। देखिए इनकम में कितना भी चेंज हो क्वांटिटी डिमांडेड में कोई भी तरीके का चेंज नहीं देखने को मिलता। अब ये देखिए जीरो इलास्टिक किन गुड्स के केसेस में आपको देखने को मिलता है, अभी हम लोग आगे जब गुड्स को डिस्कस करेंगे तो वहां पर देखेंगे। नेक्स्ट नेगेटिव इलास्टिक, नेगेटिव में स्लोप कैसा होगा, नेगेटिव स्लोप होगा। ये देखिए इनकम हमारी क्या हो रही है, यहाँ से यहाँ अगर जा रही है तो क्वांटिटी हमारी यहाँ से यहाँ हो रही है, मतलब इनकम हमारी गिर रही है और क्वांटिटी डिमांडेड हमारी बढ़ रही है। तो यहाँ क्या हो जाता है, E is less than zero, यानी कि ई जो होगा हमारा वो नेगेटिव निकल करके आएगा नेगेटिव इलास्टिक में। अब हम लोग कुछ गुड्स डिस्कस कर लेते हैं। अलग अलग गुड्स के केस में अलग अलग Income Elasticity आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि अगर हम नॉर्मल गुड्स की बात करते हैं तो नॉर्मल गुड्स के केस में क्या होता है कि यहाँ पर देखिए normal goods have positive income elasticity. Normal goods का मतलब है कि जो हम लोग नॉर्मली कंज्यूम कर रहे हैं। आप कंफर्ट गुड्स की बात कर लीजिए, जैसे मान लीजिए कूलर हो गया, पंखा हो गया, या फिर जो हम लोग नॉर्मली खाना पीना अगर खा रहे हैं तो वो भी नॉर्मल गुड्स के केस में आता है। तो नॉर्मल गुड्स के केस में क्या होता है कि जो Income Elasticity होती है वो पॉजिटिव होती है, मतलब अगर हमारी इनकम बढ़ेगी तो हम इन गुड्स का कंजम्पशन इंक्रीज करेंगे, अगर हमारी इनकम गिरेगी तो हम इन गुड्स का कंजम्पशन गिरा देंगे। तो इसको हम लोग बोलते हैं नॉर्मल गुड्स। अब इनकी जो इलास्टिसिटी होगी वो पॉजिटिव होगी, मतलब कि जैसे जैसे इनकम बढ़ती जाएगी वैसे वैसे हम लोग और क्वांटिटी को डिमांड करते जाएंगे। उसके बाद आते हैं नॉर्मल नेसेसिटीज़। अब नेसेसिटीज़ का मतलब होता है आपके मेडिसिन वगैरह, ठीक है। जो मेडिसिन हम लोग खा रहे हैं, अगर इलाज मतलब कोई भी तरीके की हम लोग अपना ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, मेडिसिन हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं, तो वो आती है नॉर्मल नेसेसिटीज़ के केस में। या फिर एकदम नॉर्मल गुड्स अगर आप कंज्यूम कर रहे हो, जैसे नमक हो गया कि जिनके बिना सर्वाइवल ही नहीं है हमारा, तो ये होते हैं नेसेसिटी गुड्स। तो इनके साथ में क्या होता है कि जो इनकी इलास्टिसिटी होती है वो ज़ीरो से वन के बीच में होती है और ये थोड़ी सी लेस इलास्टिक होती है। जैसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे इनकम में, देखिए इनकम में कितना चेंज हो रहा है, दस परसेंट का। इनकम में दस परसेंट का चेंज हुआ, लेकिन जो डिमांड है वो कितनी बढ़ी, सिर्फ फोर परसेंट ही बढ़ी। आप खुद ही सोचिए अगर आपकी इनकम बढ़ जाएगी तो क्या ज़्यादा नमक खाने लग जाएंगे, या फिर अगर इनकम कम हो जाती है तो या फिर नमक खाना छोड़ देंगे, ठीक है। तो एकदम आप नहीं कर सकते हो, ये है कि हाँ कंजम्पशन कम कर दोगे या कंजम्पशन उसका बढ़ा दोगे, लेकिन इनकम ज़्यादा बढ़ने से ना तो ज़्यादा कंजम्पशन बढ़ाओगे, ना इनकम गिरने से आप ज़्यादा कंजम्पशन को गिराने वाले भी नहीं हैं। तो इसीलिए जो यहाँ पे इलास्टिसिटी निकल के आती है वो E is less than one होती है, ठीक है, लेस देन वन और ग्रेटर देन जीरो। तभी यहाँ पर देखिए आपको जो रेंज दी गई है नेसेसिटी की वो जीरो से वन के बीच में दी गई है। इसके बाद आते हैं लग्जरी गुड्स, जैसे एसी हो गई, कार हो गई, तो ये सारे कैसे होते हैं, लग्जरी गुड्स होते हैं। तो लग्जरी गुड्स के केस में क्या होता है कि आप देखते होंगे जैसे ही इनकम बढ़ती है, यहाँ पर देखिए इनकम जो है वो कितनी बढ़ी, eight percent increase in income might lead to ten percent increase in demand. तो जैसे ही इनकम बढ़ेगी, अब इनकम बढ़ने का मतलब है कि हम लोग अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाते जाते हैं। तो जैसे ही हमारी थोड़ी सी भी इनकम बढ़ती, मतलब अगर आठ परसेंट ही हमारी इनकम बढ़ी तो हम लोग तुरंत के तुरंत अपने लग्जरी गुड्स का कंजम्पशन को बढ़ा देते हैं, तभी इनकी जो इलास्टिसिटी है वो ग्रेटर देन वन हमको मिलती है यहाँ पे, ठीक है। जो लग्जरी गुड्स होते हैं इस केस में आपको इलास्टिसिटी जो है वो ग्रेटर देन वन मिलेगी, नेसेसिटी के केस में लेस देन वन लेकिन ग्रेटर देन जीरो, तो जीरो से वन के बीच में, और नॉर्मल गुड्स के केस में पॉजिटिव इलास्टिसिटी आपको देखने को मिलती है। और लास्ट आते हैं इंफीरियर गुड्स, जिसमें मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपको जो इलास्टिसिटी मिलेगी इनकम की वो नेगेटिव मिलेगी। अब ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, बार बार मैं इनकम इलास्टिसिटी का यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इनकम इलास्टिसिटी में केस अलग हो जाता है यहाँ पे और प्राइस में अलग हो जाता है। तो जब भी इंफीरियर गुड्स की आप बात करेंगे तो इंफीरियर गुड्स में इनकम के साथ में ये नेगेटिव रिलेशन शो करते हैं। इसका क्या मतलब होता है कि जब भी जैसे हमारी इनकम इंक्रीज़ कर रही है, जब भी हमारी इनकम इंक्रीज़ करेगी तो हम लोग स्विच ओवर करते हैं अच्छे गुड्स की तरफ, ठीक है, स्टैंडर्ड गुड्स की तरफ हम लोग स्विच ओवर करते हैं। तो इसकी तरफ स्विच ओवर करने का मतलब ये होता है कि जो हम लोग इंफीरियर गुड्स का कंजम्पशन कर रहे थे उसको हम लोग गिरा देते हैं। तो जैसी इनकम बढ़ी हमारी, इंफीरियर गुड्स का कंजम्पशन गिर जाता है और स्टैंडर्ड गुड्स का कंजम्पशन बढ़ जाता है, तभी इनका तो पॉजिटिव रिलेशन हो जाता है, लेकिन इसके साथ अगर आप देखेंगे तो वो नेगेटिव रिलेशन हो जाता है। तो ये होते हैं हमारे इंफीरियर गुड्स। तो यहाँ पर हम लोगों ने टाइप ऑफ गुड्स में कवर कर लिया। नॉर्मल गुड्स के केस में पॉजिटिव होता है, नेसेसिटी के केस में आपको जीरो से वन के बीच में मिलेगा, लग्जरी में ग्रेटर देन वन मिलेगा और इंफीरियर में नेगेटिव मिलेगा। यही चीज़ अगर आप कर्व के फॉर्म में देखेंगे तो यहाँ पर ये दिखाया हुआ है, ये देखें जैसे ये है इंफीरियर गुड्स की, ये हम लोगों ने स्केलिंग ले ली, ये हो गई हमारी जीरो से वन के बीच की स्केलिंग। इंफीरियर गुड्स की जो होती है वो नेगेटिव होती है, नेसेसिटी के केस में जीरो से वन के बीच में लाई करती है, और लग्जरी और नॉर्मल गुड्स के केस में ये वन के बीच में होती है। अब जैसे नॉर्मल गुड्स के केस में यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पूरा केस है, क्योंकि नॉर्मल गुड्स की जो होती है वो पॉजिटिव होती है तो वो जीरो से लेकर के आगे तक कहीं भी जा सकते हैं। लग्जरी गुड्स की ग्रेटर देन वन होती है, नेसेसिटी की जीरो से वन के बीच में होती है, वन से ज़्यादा नहीं होती। ये चीज़ आपको कर्व के फॉर्म में यहाँ पे दिखा दी, लग्जरी के साथ में यहाँ पे ये हो गई बेसिक्स इन नेसेसिटी, और ये एकदम नेसेसिटी वाले गुड्स होते हैं जैसे मेडिसिन हो गई या कोई हो गए, और ये हमारी हो जाती है इंफीरियर गुड्स की, ठीक है, नेगेटिव, जहाँ पर नेगेटिव रिलेशन हम लोगों को इनकम और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में मिलता है।
अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे कुछ मेथड्स की, कौन-कौन से मेथड से हम लोग मेजर कर सकते हैं इनकम इलास्टिसिटी को। अगर आपने प्राइस इलास्टिसिटी वाली वीडियो देखी थी तो वहाँ पे पांच मेथड्स होते थे प्राइस इलास्टिसिटी को मेजर करने के, और सेम वही मेथड्स यहाँ पर भी हम लोग अप्लाई करते हैं। बस यहाँ पर क्या है, यहाँ पे तीन मेथड्स की ही बात होती है। एक होता है परसेंटेज या proportionate method, जिसका यूज़ हम लोग सबसे ज़्यादा करते हैं। उसके बाद होता है पॉइंट इलास्टिसिटी मेथड, और लास्ट होता है आर्क Elasticity of Demand. अब देखिए परसेंटेज और proportionate method वही सेम हम लोगों का प्राइस इलास्टिसिटी वाला होता है। जैसे अगर आप प्राइस इलास्टिसिटी की बात करेंगे तो उसका फॉर्मूला क्या होता था, यहाँ पर हम लोग लेते थे चेंज इन क्वांटिटी अपॉन में change in price multiplied by price by quantity, ठीक है, ये इनिशियल प्राइस और इनिशियल क्वांटिटी होता था। तो ये होता है हमारा price elasticity of demand का proportionate method से फॉर्मूला। सेम यही फॉर्मूला हमारा यहाँ पर इनकम में भी लगेगा, बस यहाँ पर हम लोग इनकम के साथ में रिलेशन ले रहे हैं, तो जहाँ पर हम लोगों ने पी को लिखा हुआ है वहाँ पर हम लोग लिख देंगे वाई को, ठीक है, यहाँ पर हम लोग लिख देंगे वाई को, मतलब चेंज इन क्वांटिटी अपॉन में change in income multiplied by income initial income divided by initial quantity. तो ये होता है हमारा परसेंटेज मेथड। यही चीज़ आपको यहाँ पर दिख रही होगी, ये देखिए, तो ये लास्ट में ये निकल करके आता है चेंज इन क्वांटिटी अपॉन में change in price multiplied by initial income और इनिशियल क्वांटिटी। तो ये हो जाता है हमारा परसेंटेज मेथड। इसके बाद पॉइंट या फिर ज्योमेट्रिक मेथड की बात अगर करें तो पॉइंट और ज्योमेट्रिक मेथड में क्या होता है, ये देखें। जैसे यहाँ पर हम लोग जब पॉइंट मेथड की बात वहाँ पर करते थे, आपको याद होगा, ये जैसे कर्व अगर हम लोगों का जा रहा है, प्राइस इलास्टिसिटी की बात मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, ठीक है, ये अगर हम लोगों का कर्व जा रहा है यहाँ पर इस पॉइंट पे, पी पॉइंट पे अगर हम लोगों को चेक करनी है इलास्टिसिटी, तो वहाँ पर क्या होता था, लोअर सेगमेंट अपॉन में अपर सेगमेंट, ये फॉर्मूला होता था price elasticity of demand को पॉइंट मेथड से कैलकुलेट करने का। सेम मेथड यहाँ पर भी फॉलो हो रहा है, बस दिक्कत ये होती है कि यहाँ पर आपका जो कर्व होता है वो पॉजिटिव स्लोप होता है, तो इसीलिए हम लोगों को जो लोअर सेगमेंट और अपर सेगमेंट लेते हैं उसको लेने के लिए हम लोगों को इंटरसेप्ट्स का यूज़ करना पड़ता है। तो यहाँ सिंपल सा फॉर्मूला है, क्वेश्चन नॉर्मली चांसेस नहीं होते कि आपसे इससे पूछा जाए इस मेथड से। क्वेश्चन जो आता है वो प्रपोर्शन या परसेंटेज मेथड से ही आता है, लेकिन फिर भी फॉर्मूला मैं बता दे रहा हूँ आपको। यहाँ पर देखिए फॉर्मूला लिखा हुआ है intercept on X axis divided by the initial quantity. अब कर्व देखिए आपका यहाँ से ये गया हुआ है, ये आपका कर्व इस तरीके से गया हुआ है। तो यहाँ पर क्या हुआ, intercept on X axis. Intercept on X axis का मतलब है यहाँ से इस पॉइंट से, जैसे अगर मैं इसको और थोड़ा सा क्लियर अगर बनाऊँ तो ये जैसे ये हम लोगों का कर्व थोड़ा सा यहाँ से ही गया हुआ है, ये देखिए ये अगर हम लोगों का कर्व गया, ये मान लीजिए डी डी, ये हम लोगों ने डिमांड कर्व अपना ले लिया, इस पॉइंट पे यहाँ पे कट कर रहा है, ये पॉइंट हो गया हमारा ई, यहाँ पे हो जाता है ओ। अब देखें पॉइंट मेथड का मतलब है कि हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे इस पॉइंट पे अगर हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं, ये इस पॉइंट पे कैलकुलेट कर रहे हैं या फिर आप इस पॉइंट पे कैलकुलेट कर रहे हैं, तो इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सिस आपका क्या हो जाएगा, ई क्यू वन और डिवाइडेड बाई इनिशियल क्वांटिटी। तो इनिशियल क्वांटिटी आपकी कितनी थी, जीरो से लेकर ओ से लेकर के क्यू वन तक। तो यहाँ पर इस पॉइंट पे हम लोगों को चेक करनी है ए पे, ठीक है, ए पे हम लोगों को चेक करनी है। तो यहाँ पर हम लोग इसको अगर नाम देते हैं क्यू, तो हमारी जो फॉर्मूला हमारा बन जाएगा वो क्या होगा, E Y is equals to intercept on X axis. तो इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सिस का मतलब है ये, ठीक है, इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सिस का मतलब हो गया ये पूरा, जहाँ पर आपका डिमांड कर्व कट कर रहा है एक्स एक्सिस को, वो हो जाता है इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सिस। और ये आपका यहाँ से स्टार्ट होगा और ख़त्म होगा यहाँ पर, जो क्वांटिटी आप डिमांड कर रहे हो। तो ई क्यू, तो ये हो जाएगा E Q divided by initial quantity. तो इनिशियल क्वांटिटी आपकी कितनी थी, ये ओ क्यू, तो ओ क्यू, ठीक है, ये हो जाता है हमारा इनकम इलास्टिसिटी को पॉइंट मेथड से निकालने का तरीका। तो इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सिस आपको समझ में आ गया होगा, इनिशियल क्वांटिटी आपको समझ में आ गया, ये आपका कंप्लीट फॉर्मूला हो गया। अब देखिए इसी केस में अगर आपको जे पॉइंट मेथड में अगर नॉन लीनियर डिमांड कर्व मिल जाता है, तो नॉन लीनियर डिमांड कर्व में आपको क्या करना होता है, ये मैंने आपको प्राइस इलास्टिसिटी जब हम लोग मेजर कर रहे थे मेथड से, इस पॉइंट मेथड से, तो वहाँ पर भी आपको बताया था, जब भी आपको नॉन ये नॉन लीनियर डिमांड कर्व मिलता है तो उस केस में आप क्या करते हैं, जिस पॉइंट पे आपको कैलकुलेट करना है, जैसे सपोज यहाँ पर हम लोगों को पॉइंट पी पे कैलकुलेट करना था इलास्टिसिटी को, तो हम क्या करेंगे, इस पॉइंट पी पे एक टेंजेंट ड्रॉ कर देंगे। टेंजेंट का मतलब आपको पता है कि वो जो ये लाइन होगी ये सिर्फ इस पॉइंट को, इस पर्टिकुलर पॉइंट को टच करके जाती है, ठीक है। इसका टेंजेंट का मतलब आपको पता होगा, जैसे ये है मान लीजिए, तो इसको हम लोग टेंजेंट नहीं बोलते हैं। टेंजेंट हम लोग किसको बोलेंगे, क्योंकि देखिए दो पॉइंट पे टच कर रहे हैं। टेंजेंट का मतलब होता है कि वो सिर्फ एक पॉइंट पे ही टच करके इसको जाएगा, तो ये होता है टेंजेंट। तो जब भी आपको नॉन लीनियर डिमांड कर्व मिलेगा तो वहाँ पर आपको जिस पॉइंट पे आपको कैलकुलेट करना है उस पॉइंट पे आपको एक टेंजेंट ड्रॉ करनी पड़ेगी और उस टेंजेंट को आपको एक्सटेंड करना होगा एक्स एक्सिस तक, ठीक है। उस उस टेंजेंट को आपको एक्सटेंड करना होगा एक्स एक्सिस तक। उसके बाद सेम वही formula, intercept on X axis divided by the initial quantity. तो इन, अब एक्स एक्सिस पे देखिए कहाँ पे काट रहा है ये, एम क्यू, यहाँ पर ये जो आपकी ये टेंजेंट ड्रॉ आपने की है, ये आपका आप देखिए नॉन लीनियर से एक लीनियर कर्व मिल गया आपको। सेम वही चीज़ है। अब जब जब आपको नॉन लीनियर मिला था तो आपने नॉन लीनियर को क्या किया, आपने लीनियर में कन्वर्ट कर दिया। तो ये जो आपकी टेंजेंट है ये कहाँ पे कट कर रही है एक्स एक्सिस को, ये कट कर रही है एम पॉइंट पे। तो एम से लेकर के क्यू, ये देखिए M Q divided by the initial quantity. तो इनिशियल क्वांटिटी क्या हो जाएगी, ओ क्यू, ठीक है। इनिशियल क्वांटिटी हमेशा ओरिजिन से ली जाती है, तो ओ क्यू। तो ये हो जाएगा हमारा नॉन लीनियर डिमांड कर्व का केस।
और लास्ट मेथड की बात करें आर्क इलास्टिसिटी, तो आर्क इलास्टिसिटी में क्या होता है कि दो पर्टिकुलर पॉइंट्स के बीच में हम लोग मेजर करते हैं। जैसे पॉइंट इलास्टिसिटी में एक पर्टिकुलर पॉइंट पे मेजर करते थे, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, दो स्पेसिफिक पॉइंट के बीच में इलास्टिसिटी को मेजर करते हैं, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं आर्क इलास्टिसिटी। देखिए ये एक आर्क बन रहा है, इस आर्क के बीच में हम लोगों को इलास्टिसिटी को मेजर करना है। तो सिंपल सा फॉर्मूला है, डेरिवेशन की आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं, सिंपल सा फॉर्मूला याद रखिए ये। अब यहाँ पर भी देखिए थोड़ा सा इन्होंने टिपिकल कर दिया Q two minus Q one, इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई मैं आपके लिए कर दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पर अगर आप करेंगे तो इलास्टिसिटी का फॉर्मूला हो जाएगा change in quantity divided by change in income. Q two minus Q one, देखिए Q two minus Q one है यहाँ पे, Q two minus Q one divided by Y two minus Y one. तो Q two minus Q one करेंगे, इसका मतलब होगा change in quantity, Y one Y two minus Y one करेंगे तो होगा change in income multiplied by Y one plus Y two, मतलब initial income plus final income, जो दूसरी इनकम हम लोगों को मिली है इस ए पॉइंट से लेकर इस बी पॉइंट तक, divided by initial quantity plus final quantity. ठीक है, तो ये हो जाती है हमारी आर्क Elasticity of Demand की। अब ए पॉइंट पे देखिए, ए पॉइंट पे जो आपको होगा वो यहाँ पर ये देखिए, ये आपका लिखा हुआ है Y one Y two, Q one और क्यू टू, इसी से हम लोगों ने निकाला है। तो पॉइंट ए से लेके बीच की हम लोगों को इलास्टिसिटी निकालनी थी, तो ये फॉर्मूले का आप उसमें यूज़ करेंगे, चेंज इन क्वांटिटी अपॉन में change in income multiplied by initial income plus second point पे जो इनकम है वो, और उसके बाद इनिशियल क्वांटिटी प्लस जो सेकंड पॉइंट पे आपको क्वांटिटी मिली उसको आप ऐड कर दीजिए। तो इस तरीके से आप निकालेंगे आर्क Elasticity of Demand को। तो ये पूरा हम लोगों ने Income Elasticity कंप्लीट कर लिया। कोई भी तरीके का डाउट हो COMMENT करके आप उनसे पूछ सकते हैं। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो उसको LIKE करना मत भूलिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.